इस वीडियम हम आपको बताएंगे कि आप ड्रीम 11 के नोट्फिकेशन को कैसे बंद करोगे मान से जब भी आप नेट आउन करते हो या कोई कुछ देख रहे हो अपने आप नोट्फिकेशन यह भेज देता है कहीं न कहीं से तो अपने फोन से कैसे इसका नोट्फिकेशन इन्फो में आज जाएगा यहां पर आने के बाद सबसे पहले आपको एक आपको मिलता है नोट्फिकेशन का तो यह सारा इनेबल होगा सिंपल जैसे डिसेबल कर देना है अब कोई भी ड्रीम 11 का नोट्फिकेशन आपके हो में स्क्रीन पे नहीं आएगा जब इसके अंदर जाओगे तभी आपको पता चलेगा कि क्या क्या नोट्फिकेशन आया है या आने वाला है कई फोन में आप्शन नहीं देता है तो सिंपल से अपने फोन के सेटिंग में चले जाना है फिर बैक आने के बाद याप एप्स पर क्लिक करना है और सी अप्स पर क्लिक कर देना है